Morning, welcome to my channel. मेरा नाम सज्जाद अंसारी है। मैं आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। क्यों? क्योंकि आप लोग मेरे को साथ दे रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते और लाइक भी करते हैं। इसी तरीके से हमारा दूसरा चैनल है MARHABA LIFE, जिसका लिंक नीचे है, उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ भी आपको अलग अलग तरह के वीडियो मिलेंगे। तो आज मैं बताने वाला हूँ, अट्ठावन वर्ष की उम्र में भी आप बहुत बड़े काम कर सकते हैं, खास करके जो स्कूल में जो पढ़ाते हैं उसके लिए कह रहा हूँ। तो मुझे ऐसे टीचर्स की एक लाख नहीं, दो लाख नहीं, दस लाख की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि आप बहुत बड़े योद्धा हैं, बहुत बड़े काम कर सकते हैं, क्योंकि आप पढ़े लिखे हैं और पढ़े लिखे को जल्दी समझ में आ जाती है। मिसाल के तौर पे एक वाक़या बताता हूँ कि एक शख्स अट्ठावन वर्ष की उम्र में एक सरकारी नौकरी में शिक्षक मतलब पढ़ाते थे। जब उनके परिवार में से किसी को यानी बेटी को थायराइड की बीमारी के कारण डीएक्सन में जुड़ते हैं। कैसे भाई? कि जब वो बहुत जगह इलाज कराए और दवाइयाँ बंद होने के नाम नहीं, तो क्या करते वो? तो कोई मेरे जैसे कोई डीएक्सन वाला मिल गया तो कहा कि देखिए जनाब, इलाज तो अपना कराओ, मगर साथ में ये कुछ चीज़ें दे रहा हूँ, कुछ चीज़ें क्या क्या वो मैं भी बताने वाला हूँ। तो कह रहे ये चीज़ें ले लो, इससे आप खाते रहोगे, धीरे धीरे आपको लाभ मिलेगा, फिर देखिए इसका कमाल। तो उसने क्या किया, ज्वाइनिंग के लगभग डेढ़ महीने बाद क्या हो जाते हैं, वो बंदा रिटायर हो जाते हैं। अब रिटायर हो गया, अब क्या करें, मगर वो पढ़ा लिखा इंसान था। ऐसे ही पढ़े लिखे इंसानों की मुझे ज़रूरत है। उसने क्या किया, बेटी को जो अपने जीवन से निराश हो चली थी, कौन, डॉक्टर की दवाइयों से थक चुकी थी, डीएक्सन के प्रोडक्ट से ज़बरदस्त रिजल्ट मिलता है। बेटी की रिजल्ट से प्रभावित होकर धीरे धीरे डीएक्सन प्रोडक्ट प्रमोट करना शुरू करते हैं। यही तो है डीएक्सन का कमाल। पहले बीमारी में आते हैं, मतलब बीमारी को सही करने की नीयत से खाते हैं, मगर जो सिर्फ डीएक्सन को ही खाते हैं उनको फ़ायदा नहीं मिलता। अगर इलाज हो रहा है उसके साथ इसको सपोर्ट की नीयत से खाते हैं तो उसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। तो फिर क्या करते हैं, वो लोगों को बताना शुरू करते हैं, जैसे ये बताने लग गए और कहते हैं कि फिर ये जनवरी 2020 में इसके बड़े लीडर से बातचीत होती है और उसमें हिस्सा भी लेते हैं। फिर धीरे धीरे बहुत ही कम वक्त में ही क्या करते हैं, Q S D qualify star diamond में भाग लेते हैं। उसके बाद फिर डीएक्सएन लाइव में पहली बार यानी इसी तारीख को वो Q Q S D qualify भी करते हैं। क्यों स्टार, देखो <clears throat> star diamond बनना अलग बात है, क्वालिफाई स्टार डायमंड होना एक अलग बात है, उसके लिए अलग वीडियो हमारी बनी हुई देख सकते हैं। अभी वो सत्तर साल में प्रवेश कर चुके हैं। अब सोच लीजिए कि सत्तर वर्ष की उम्र में अब ये इनका डीएक्सन में क्या सपना और क्या करेंगे। तो बहुत बड़े इनके पास प्लेटफार्म है। सत्तर साल की उम्र में ये वो चीज़ दे के जाएँगे अपने बच्चों को जो बच्चे भी याद करेंगे। एक तो रिटायरमेंट हो गए, रिटायरमेंट का पेंशन तो मिलेंगे ही, दूसरी बात डीएक्सन में ऐसे एक पेड़ लगा के जा रहा है, ऐसे आम के पेड़ लगा के जा रहे हैं जो कुछ ही सालों में वो फल देने लग जाएँगे। मतलब डीएक्सन से अच्छे खासे इनकम आने शुरू हो जाएँगे जब टीम बनेगी। टीम बनने के बाद असल में इनकम आता है, समझ गए? देखिए डीएक्सन में स्टार एजेंट बनने में बहुत खुशी मिलती है। क्यों खुशी मिलती है? क्योंकि स्टार एजेंट बनने में उनको पैंतालीस हज़ार पीवी और क्वालिफाई के लिए साठ हज़ार पीवी ज़रूरी है, जो जो कि ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है। ये जब मेंबर बनता है, ज्वाइनिंग लेते हैं, जैसे मेरा आईडी नंबर है निन्यानवे जीरो एक सौ सैंतालीस जीरो जीरो चार, नाम सज्जाद अंसारी। इससे आप पूरे वर्ल्ड में, पूरे भारत में कहीं भी डीएक्सन ऑफिस में ज्वाइनिंग ले सकते हैं। पर डीएक्सन ऑफिस में जाएंगे तो ऑफिस वाला आपको कहेगा आप तो मेरे इलाके के हैं और हम आपकी हेल्प करेंगे, इससे अच्छा कि आप मेरे नीचे जुड़ जाओ। तो इस वाले मंत्र पे कभी ध्यान मत देना, आप अपने दिल की सुनना, ओके। अच्छा, डीएक्सन में एक ही बार ज्वाइनिंग होती है, बार बार नहीं है। अगर दू, दूसरी आईडी पता चल जाए, कंप्लेन कर दें, तो आपकी दूसरी आईडी जो है, जो अभी लगी है बाद में, ये कैंसिल हो जाएंगी। इसलिए एक ही आईडी लगता है, हमेशा के लिए वही होता है, ओके। तो मतलब कहने का है वहाँ जाके इस आईडी से ज्वाइनिंग ले सकते हैं। अब आप क्या करेंगे आगे, बस टीम बनाते जाइए, टीम बनाते जाइए। मैं कह रहा था स्टार एजेंट बनना है, बनने में जितनी परेशानी होती है और फिर खुशी भी बहुत होती है। स्टार एजेंट बन गया, उनकी कितने सारे पोस्ट होते हैं, मुबारकबाद देते हैं। उसके बाद स्टार रूबी, स्टार डायमंड, ये तो नीचे वाले काम करता था, अपने आप फ्री में बनता चला जाता है। असल तो स्टार एजेंट है। और एक सीए बनने में, सीए बनने में बहुत खुशी होती है और उसके बाद उसकी खुशी अंत हो जाती है। अंत क्या, बेफिक्र हो जाता है कि अब तो मैं सीए बन गया, अब तो हमारा इनकम आता रहेगा, इस सीए के बाद ऊपर कोई पोस्ट नहीं है। इसलिए वो बेफिक्र होकर अपने काम धंधे में लग जाते हैं, जो उसने दिल में सोच रखा होता है कि हमें सीए बनने के बाद ये काम करना है, हमें वो काम करना है, और हल्का फुल्का टीम पे ध्यान देते हैं। मगर ऐसे सीए कामयाब नहीं होते, इनकम उसके कम हो जाते हैं, ठीक है। सीए वो असल में होता है डीएक्सन में जो अपने नीचे एक नहीं दस बीस तीस लाख सीए बनाने के चक्कर में लग जाता है। मतलब स्टार एजेंट बनने के बाद उसके ऊपर डबल जिम्मेदारी, पीबी भी करने पड़ते हैं ज़्यादा, और अपने नीचे स्टार एजेंट बनाने के लिए भी मेहनत करना पड़ता है। अगर करता है तो वो आगे बढ़ता है। फिर जब स्टार रूबी बनता है तो अपने नीचे पाँच स्टार, मतलब पाँच लेग में तीन तीन स्टार रूबी बनाता है, तब उसको मिलता है एक लाख रुपये, ओके। और और अगर स्टार डायमंड, जैसे छः स्टार एजेंट हो गया, डायमंड बन गया, अब उसको और डबल मेहनत करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि अपने नीचे बीस स्टार डायमंड को बनाना पड़ता है। बीस होते ही वो सीए बनता है। अब सीए बनने के बाद उसके अंदर ये होता है कि हमारे अंदर सब, हमारे नीचे सबसे ज़्यादा सीए हों तो उसका नाम सबसे ऊपर होगा। मगर यहीं पे कुछ सीए गलत कर जाते हैं, कहते हैं अब तो मेरा हो गया, अब क्या करना है, बस इसी में उसका इनकम कम होता है। भाई अपनी टीम में जितना सीए खड़ा करोगे, स्टार डायमंड खड़ा करोगे, स्टार एजेंट क्वालिफाई करवाओगे, उतने ज़्यादा इनकम होगा। अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो इनकम कम हो जाएगा। तो मतलब है मेहनत करते रहोगे तो मिलता रहेगा फल। जो बुद्धू बनाता है कि एक बार आप डीएक्सन में आ गए और स्टार एजेंट हो गए तो आपको इतना सैलरी मिलेगी, ऐसे लोग हमारे पास कई सारे कमेंट आते हैं, कहते हैं सर जी मैं स्टार एजेंट हो गया, अब मुझे कितने मिलेंगी सैलरी? मैं कहता किसने बोला भाई सैलरी मिलती इसमें? करे नहीं, जिसने जोड़ा तो उसने बोला। मैं क्या गलत बोला है।
इसी तरीके से बेवकूफ़ बनाते हैं। तो जब तक आप पीवी नहीं करोगे क्वालिफाई यानी तीन हज़ार पीवी पर्सनल या एक हज़ार अपना, दो हज़ार नॉन स्टार एजेंट से, अपने फ़र्ज़, अपने दो और लेग से तो पच्चीस परसेंट मिलता है। पच्चीस परसेंट के कितना हुआ देख लो। तो मतलब है कि किसी को बेवकूफ़ मत बनाओ, सही सही बात, बात बताओ। डीएक्सएन कंपनी खुली हुई है, सच है, साफ़ सुथरी है, किसी को चीटिंग करने नहीं कहती, किसी को धोखा देने नहीं कहती। मगर कुछ लोग इसमें हैं चीटिंग खोर और धोखाखोर, धोखा देने वाला। तो ऐसे टीम, ऐसे लीडर आगे नहीं बढ़ते। इसलिए आपके अंदर भलापन है, सच्चाई है, तो आप खुल के बताओगे भाई, मेहनत करोगे। तुम्हारी टीम में जितने भी लोग हैं, आप लोग अगर हमारे वीडियो सुन रहे हैं, आप लोगों से भी गुजारिश है कि आप स्टार एजेंट पहले बनिए, फिर अपने नीचे स्टार एजेंट बनवाइए। कितने? हाँ छः, और उन छः को फिर स्टार डायमंड बनाइए, ओके। और इसी तरीके से अपने नीचे वाले सबको कहो, इसी तरीके से कहते रहो। अब आगे क्या है, बीस स्टार डायमंड बनाना है, फिर उन बीस को सीए बनाना है, ओके, और उन बीस के नीचे की भी सीए बनाना है। इस तरीके से जितने भी आपके टीम में नीचे होंगे सबको सीए बनाना है। जब तक लास्ट तक सीए नहीं बन जाता तब तक आपको चैन से नहीं सोना है। अगर लास्ट लास्ट कभी हो ही नहीं सकता, और आपकी उम्र भी इतनी नहीं है जो वहाँ, मगर फिर भी अपनी ज़िंदगी में तो कम से कम बीस सीए बना ही लो। और हमें भी, आपको भी, सबको कोशिश करना है। तो हमारे टीम वाले जितने भी लोग हैं, आप अगर स्टार एजेंट हो चुके हैं तो अपने नीचे छः स्टार एजेंट बनाइए। और मैं भी कोशिश में हूँ, आप लोग कोशिश करते रहिए, इंशाअल्लाह कामयाब हो जाएंगे। तो मेरा टॉपिक ये था कि अगर आप सत्तर साल के भी हो गए, सरकारी स्कूल में पढ़ाते भी हैं, तो ऐसे लोगों की मुझे सख्त ज़रूरत है। क्यों भाई? क्योंकि आपको मैं ऐसी राह, ऐसी रास्ते बताऊंगा जो अपने बच्चों के लिए, बीवी के लिए, परिवार के लिए कुछ कर जाने का, मतलब बच्चों के लिए माल छोड़ जाना, बच्चों के लिए इनकम का रास्ता छोड़ जाना, बच्चों के लिए एजुकेशन का रास्ता छोड़ जाना, ये मैं आपको रास्ता बताऊंगा। अगर आप वाकई में सरकारी नौकरी वाले हैं जो स्कूल में पढ़ाते हैं, आप फ़ौरन मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करें, मैं आपको रास्ता बताऊंगा। चाहे पूरे भारत में किसी भी कोने कोने में हो, कहीं से भी हो, हमारी वीडियो सुन रहे हैं, ज़रूर संपर्क करें। Thank you, शुक्रिया यहाँ तक हमारे सुनने के लिए। अगर आप चैनल में पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर कोई प्रश्न हो, सवाल हो तो नीचे कमेंट कीजिए या मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए। Thank you, शुक्रिया।
MARHABA LIFE चैनल में आपका स्वागत है। MARHABA LIFE चैनल का गैनो चूर्ण खाओ, कब्ज गैस भगाओ।
Morning, welcome to my channel. Please अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये हमारे आज का प्रश्न है, व्हाट्सएप पे भेजा है, आप ये चित्र देख सकते हैं। ये कह रहे हैं सर जी ये कैसे लेना है, और बहुत सारे लोग प्रोडक्ट खरीद तो लेते हैं और फिर हमसे पूछते हैं। हालांकि प्रोडक्ट दिलाने वाले भी बता सकते हैं और बेचने वाले स्टॉक पॉइंट भी बता सकते हैं। इन दोनों से पहली बार आप पूछा कीजिए, ओके। और जैसे वो बताएं वैसे खाइए। और आपने मेरे से पूछा है तो मैं बता देता हूँ, मैं आपको एक बात नहीं कई बातें बताऊँगा। डीएक्सएन के जितने भी प्रोडक्ट हैं, आप किसी भी तरीके से कैसे भी जितना भी जैसे भी चाहो खा सकते हो, नंबर एक तरीका। और दूसरा तरीका है, बहुत लोगों ने अपना वो कर रखा है कि आपको ऐसे खाना है ऐसे खाना है, तो मैं बता देता हूँ। ये आपने आर जी जी एल बड़ा वाला लिया, तो आर जी जी एल आपको सुबह सुबह खाली पेट एक आर जी एक जी एल आपको और एक स्पायरुलिना ये आपको लेना है। और उसके बाद एक घंटा कुछ नहीं लेना, बल्कि आपको पार्क में चले जाना है, दौड़ धूप करना है, एक्सरसाइज करना है, वहाँ से आने के बाद अपना नाश्ता वगैरह कीजिए। ये तो उसके लिए है जिसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको खाने के बाद बहुत सारे लोगों को कब्ज होने लग जाते थे। जिसको कब्ज होगा तो वो हल्का फुल्का खाना खाने के बाद खाना, ओके। और अगर किसी को कोई कब्ज वगैरह नहीं है या किसी को अस्थमा, दमा या और भी कोई समस्या अगर नहीं है तो खाली पेट खाने में ज़्यादा लाभ है, एक आर जी एक जी एल। अब इसको पानी के साथ भी कुछ लोग खाते हैं, बहुत लोग कैप्सूल को खोल के पानी में घोल के उसके बाद पी जाते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं। और दूसरी बात, ज़्यादातर देखें चबा के खाने के लिए, जैसे मैं हूँ, मैं मुंह में लेता हूँ, चबाता हूँ, चबा के टेस्ट मज़ा मिलता है, टेस्ट अलग अलग, जी एल का थोड़ा मीठा, आर जी का थोड़ा कड़वा, दोनों मिला के खाता हूँ तो और मज़ा आता है। और जब कोई प्रोडक्ट और आता है, जैसे अभी मशरूम पाउडर आया है, उसको खाया तो देखा कि थोड़ा उसका अलग टेस्ट है, ओके। और इसने लिखा है स्पाइरुलिना भी आप चबा के खा सकते हो या किसी चीज़ में भी खा सकते हो। और इसके बाद इनके पास है थ्री इन वन कॉफ़ी।